हेलो वेलकम दोस्तों, मैं हूं Kishu और आप देख रहे हो Radhe Bits. और आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले Samsung Galaxy M30s के कुछ खास फीचर्स के बारे में। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो हम आप तक पहुंचाते रहे। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले फीचर्स की हम बात करें तो यहाँ पे आपको जाना होगा कॉल्स में। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको थ्री डॉट देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है, नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कॉल <clears throat> रिकॉर्ड, रिकॉर्डिंग कॉल्स। तो यहाँ पे एक बार क्लिक करना है, फिर यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऑटोमेटिक रिकॉर्ड। तो यहाँ से मतलब आपको कोई भी otherwise apps download and install करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ठीक तरह से ये वर्क करता है। और नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा कॉल डिस्प्ले विथ पॉपअप, मतलब कि आपका कॉल आप कुछ काम कर रहे हो तो ऐसे पॉपअप में शो हो, फुल स्क्रीन में शो हो, आप जैसे चाहते हो वैसे आप इसको इनेबल कर सकते हो। तो मुझे अभी शॉर्टकट वाला ये पसंद है तो मैं ये इनेबल कर देता हूँ। तो दोस्तों अभी बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, ऐप्स हाइड एंड अनहाइड के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारी ऐप्स है जो आप कुछ हाइड करना चाहते हो ऐप्स को, तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए आप ऊपर की तरफ। मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, सेटिंग्स में जाना है। फिर जैसे ही सेटिंग्स में जाओगे, होम स्क्रीन सेटिंग्स, लास्ट में आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे लिखा हुआ है हाइड ऐप्स। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो भी ऐप्स हाइड करनी है वहीं पे आपको सिंपली एक बार क्लिक करना है। हम Facebook, गैलरी एंड गूगल को अभी हाइड करते हैं। फिर यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। तो आप देख सकते हो यहाँ से हमारी हाइड हो चुकी है ऐप्स, तीनों ऐप्स अभी जो हमने हाइड की वो हाइड हो चुकी है। अब इसको अनहाइड कैसे करना है तो वही सेम प्रोसेस है दोस्तों। थ्री डॉट पे क्लिक करना है आपको, लास्ट में ऑप्शन देखने को मिल जाता है हाइड ऐप्स का, वहीं पे आपको सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे माइनस का ऑप्शन दिख रहा है आपको, वहीं पे क्लिक कर देना है। फिर नीचे की तरफ डन पे क्लिक करना है। डन पे क्लिक करोगे दोस्तों तो आपका जो ऐप्स है वो ऐसे अनहाइड हो जाएगा। तो आप देख सकते हो अभी हमारी जो ऐप्स हाइड हुई थी वो अनहाइड भी हो चुकी है, मतलब डिस्प्ले पे शो हो रही है। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट फीचर्स की। नेक्स्ट फीचर्स में आपको जाना होगा सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जैसे ही जाओगे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं आपको। तो यहाँ से दोस्तों आपको जाना होगा डिस्प्ले में। तो जैसे ही डिस्प्ले पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको डार्क मोड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, जिसको आप इजीली इनेबल कर सकते हो। मतलब आप रात को ज़्यादा मोबाइल यूज़ करते हो तो इस डार्क मोड को ऑप्शन यूज़ करना ही चाहिए। और ब्लू लाइट वाला भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, मतलब आप रीडिंग करते हो रात के समय, व्हाट्सएप फेसबुक ज़्यादा चलाते हो, चैटिंग करते हो, तो यहाँ से आपकी आंखें को प्रॉब्लम नहीं होगा, इसलिए दो ऑप्शन दिए जाते हैं।
और दोस्तों बात करते हैं अभी नीचे की तरफ नेविगेशन बार की, तो यहाँ पे आपको फुल डिस्प्ले चाहिए तो यहाँ पे फुल डिस्प्ले भी आप रख सकते हो। जो आपको नेविगेशन बार पसंद है वो आप इजीली यहाँ से इनेबल कर सकते हो। मुझे अभी ये वाला पसंद है तो मैं यही रखता हूँ। और बात करते हैं नीचे की तरफ, तो यहाँ पे दोस्तों ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, तो अपने आप में एक बहुत ही अच्छी बात है। तो इसको भी आप चाहो तो इनेबल कर सकते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। और यहाँ से इसका स्टाइल भी चेंज कर सकते हो आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का क्लॉक का, तो आपको जो पसंद है वो आप अपने हिसाब से रख सकते हो। फिर यहाँ से डन कर देना है। फिर हम देखते हैं ये कैसे काम करता है। मैंने इसको इनेबल कर दिया है, तो ये हुआ नहीं यार। तो अभी दोस्तों देखते हैं, तो ये देख रहे हो आप यहाँ पे, ये जो मतलब आपका मोबाइल बंद रहेगा फिर भी आपका टाइम एंड कुछ मैसेंजर नोटिफिकेशन आएगी तो यहाँ पे शो हो जाएगी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में। और दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट फीचर्स की, तो यहाँ पे नीचे की तरफ आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एडवांस फीचर्स का। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करोगे एडवांस फीचर्स पे, तो यहाँ पे आपको वन हैंड मोड का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है। मतलब आप एक हाथ से भी मोबाइल को चला सकते हो। इसको ऑन करना है और ये नीचे बटन पे क्लिक करना है, फिर ये बीच वाला है वो दो बार टैप करना है आपको। जैसे ही यहाँ पे ऐसे करोगे तो आपको वन हैंड मोड का ऑन हो जाएगा। आप वन हैंड मोड में मोबाइल यूज़ कर सकते हो। जैसे कि एक हाथ से कुछ काम कर रहे हो, एक हाथ से आपको चैटिंग करना है कुछ भी, तो ये बहुत ही ईजीली काम करेगा। तो आई होप यू गाइज कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि हम हर रोज़ ऐसे ही नए नए वीडियो लेकर आते रहते हैं। अगर आपका कोई भी सुझाव कुछ भी पूछना चाहो तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.